प्लांट हार्मोन के प्रकार प्रादब हार्मोन के प्रकार प्रादब हार्मोन के प्रकार में हैं और प्रकार में बजाएंगे हार्मोन प्रकार प्रकार में लाखना आर्ला bends जीबरेलियन्स सय्टो काई अब्सन्द्र एफसियकसिट औरख ये रूके ल Antes की प्रकार में और जु quizz टोसच्ट आपको बहुद इक टो हार्मोन है तो हम सबसे पहला रहते हैं नुमर वन आक्सिन आक्सिस जो वर्ड है यह आक्सियन से बना है आक्सियन आक्सियन मिस होता है तू इंक्रीज तू यह आक्सियन से बना है आक्सियन में पहलता है तू इंक्रीज आप्सियन साथ और इंप्रेंट प्राइन्ट हार्मोन्स दे आप प्रोड्यूस्ट आजए का उप्री भाग है वहां पर यह इसका प्रोडुक्शन होता है produced apical meristem of the plant they chiefly induced elongation of the cell of the plant it was discovered by Wnt in 1928-18 इसकी खोश किसने की थी? Wnt it was discovered by Wnt Wnt 1928-18 Wnt ने उनकी खोश की थी आक्सिंस की आक्सिंस जो होते हैं वो उनकी एक्जाम्पिल्स आप एक्जाम्पिल आपको दे रहा है एक्जाम्पिल इसका है Indole A-C-T-C-C इसको हम शार्ड में I-A-I-P यह इसका एक्जाम्पिल है आक्सिंस का उस्वास नम्बर तू है आक्सिंस का उस्वास नम्बर तू है आक्जाम्पिल्स जिवर्यलिंस Zi-की जिवर्यलिनस अ-पिकल पार्ट आड इंभीओंव ऑफद अ-प्लांट्स यह एलियों के प्लांट्स में जो एंप्लांट के एबडियों में और अपिकल पांट में इनका इंका कर्यों का प्रोडक्शन होता है दे यार रिक्वाइड फार जा रिगूलेटिंग ग्रोफ आप दाप्लांट्स कि देया फॉस्स डिस्कवर बाई कुरोस बाउं 1926 फॉर्स्ट डिस्कवर्ड फॉर्स्ट डिस्कवर्ड बाई कुरो सुवा नाइन्टीन ट्विंटिसिक्स की दी कुरो सुवा एक्सेंटिस हुए हैं उन्हें की खुश की थी याबूता एंड हयाशी आइसोलेटेट जिब्रेलिन्स फ्राम्दा फंजाई यह वेगानिक हुए हैं याबूता याइनद सुल्ड़ता सा जिब्रेलिन्स फ्राम्दा जैतिस्नुष्य। ऐसलेट तुणा यह वेगानिक हद खुश मंग डिवलेंदा ज्व्यख रूम्टनुष्य। 5 जिबरेलिन्स फ्राम दा फंजाई फंजाई में उन्हें की खोश की थी सबसे पहले सिलुट किया था दे आर फाउंड इन आल दा प्लांट्स लाइक एल्गी फंगी एंड प्लॉबिल प्लांट्स उसके बाद यह मालुबवा की यह जो जिबरेलिस है यह एल्गी फंगी और सारे फ्लावरिंग प्लांट्स में पायाते हैं एल्गी फंगी एंड और फ्लावरिंग प्लांट्स सबी फ्लावरिंग प्लांट्स जिन में फूल आते हूं सब प्लांट्स में यह जिबरेलिस पायाते हैं उसके बाद आपना है अपका थार्ड साइटो काइनिस स्साइटो काइने स्साइटो काने साइटो काने स्साइटो कि इन प्लावरिंग प्लावर द्यू कि यारज कि इन धर अधिए पुस्यूस सब्सक्जिबिजन औ जन सेल दिफरेंशिएशन मिला ऑंचिनिंफिफिश्स इसलीट इता विट फुस्तिंड हैं तुम ट्न दिन्नेव् इज है मिला निरफेंश मिला सब्सक्विएगिछ इस फिफिटीच्ज अटीछ मिलंग ने सबसे पहले 1966 में साइट टू कानल्स को इसलोट किया था फिर्स टाइम कहां से किया था डी एने आफ इस्ट फ्राम दा डी एने डी एने आफ इसे को इसलोट किया था इट वास काल्ट काइनेटी और इसका नाम रखा काइनेटी काइनेटी नाम इसका अठा गया स्कूब 1966 सिस्टिफड और और अप्टेंड एस सिमिलर कंपाउंड फ्राम दा कोकोनट मिल्क ये काल्ड इस काइनी स्कूब एक साइन्टिस हुए है कि स्कूब 1965 इन्हों नहीं जा गया था कोकोनेट कोकोनेट मिल्क से जो है वो इसको इसलिट किया कोकोनेट मिल्क और नाम रखा काइनी काइनी स्कूब ने काइन नाम रखा और मिलर ने काइन इसका नाम रखा इट वास काइनी विच वास लेटर आन काइन काइन साइट साइटू काइन बाद में इसका नाम दिया गया साइटू काइनी इसी तरह से फूर्थ यंज ग्प्सिक एप्सिक यसीड थिष्शक अप्सिक यसीड थ रख इस धर्रोट इंट इसे अर्ख थर्थ्ज इंट इस अर्पितिं रहम ने Corns and Edicott 1961 isolated this chemical from the cotton plant cotton plant say isolated Corns and Edicott Corns and Edicott 1961 1961 कौन जडी काट में इसको कहा से इसलेट क्या cotton from cotton plant isolate from cotton plant it prevents cell division ये excess acid का function क्या है ये cell division को prevent करता है उसको रोबता है और इसको growth inhibiting hormone भी कहते हैं growth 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 Invitic Harmony इसको Growth Invitic Harmony करते हैं Last है Number Five Ethylene Ethylene What is Ethylene? It is Only the Plant Hormone Present in Gaseous Form It was Discovered By Birg 1962 इसको Birg ने 1962 में इसको इसकी खोच की थी और ये Gaseous Form में होता है It was Discovered By Birg इस Concentric Increase During Repening of Fruits इसकी ये Fruits को जो है राइपेनि में हिल्प करता है It is called Fruit Repening Hormone इसको इसको हम Fruit Repening हार्मोन भी करते है Fruit Repening Hormone इतालिम को Fruit Repening Hormone भी करता है Dear Friends, उमीद है ये वीडियो Types of Plant Hormone आपके समझ में आ गया होगा Thank You, Take Care Do what इसको इसकी बाप करता हो Okay..